अब सबीष द्रेंट फैराड लाओ उफ इलेक्र लाइसिस पर अधारित ये प्रॉब्लम बनाने जा रहे हैं जो काफी इंपोर्टेंट है और ये सिकेंड लाओ उफ इलेक्राइसिस पर बेज़्ड है तो कुश्चन धुरा समझा जाए ध्यान से इंजियादी प्रॉब्लम 3.16 कर रहा है कि 3 इलेक्रोलिटिक सेल ABC 3 इलेक्रोलिटिक सेल है ABC ये है 1st सेल 2nd सेल 3rd सेल ये रहा 1st सेल जिसमें जिंक का रड़ डुबा हुआ है जेडेने सफोर के मोलर सलुशन में जेडेने सफोर के सलुशन में सेकेंड इलेक्रोलिटिक सेल जो है AGNO 3 का है इस सिल्वर नाइट्रेट एज़े इलेक्रोलाइट यूज किया गया है थार्ड इलेक्रोलिटिक सलुशन थर्ड इलेक्रोलिटिक सॉलूशन जो है वो सीवेस ओफोर के इलेक्रोलिटिक सॉलूशन में डुबा हुआ है जैन दिया जाएं यह तीनों सेल एक सेरीज में है अब पढ़ते हैं क्वेस्टन लेखें थ्री लिटिक सेल एबी सी तीनों का नाम है एबी सी पूरा कहानी समझ में आ गया थक करेंच अफारन प्ञेंट कर आया गया है यहां से यहां च्भा कर देंटम टत्क यह 1.5 थारो और मोटले उलेक्रोल पर 1.45 ग्राम डिपोजिट न हो जा है उसके बाद स्टॉप कर दिया गया तो कर रहा है क्या How long did the current flow तो बताइए कितने time तब current का flow हुआ और फिर आगे कर रहा है What mass of copper and zinc were deposited जैसे यहाँ silver का इतना ग्राम डिपोजिट हुआ तो ये भी बताइए कि इस से zinc वाले electrode पर कितना ग्राम डिपोजिट हुआ ये भी बताइए कि इस से इस zinc वाले electrode पर कितना ग्राम डिपोजिट हुआ और ये भी बताइए कि इस copper वाले पर कितना डिपोजिट हुआ तो तीन चीज़ चाहिए time, wzn और wc 3 round में calculation होगा पहला round स्टार्ट होने जा रहा है तो हमारा पुरा ध्यान के वल टाइम के calculation पर होगा और टाइम का calculation जब निकलेगा तो second cell पर अपना ध्यान बन पर न होगा और second electrolytic cell किसका है silver और A.G.N.O.3 electrolytic solution का तो स्टार्ट करने जा रहा है सबसे पहले बता दीजे A.G.N.O.3 के बारे में जितना रोलेज आपलों के पास है A.G.N.O.3 के बारे में बताए जाए यह silver A.G.N.O.3 कैसे तुटता है कैसे dissociate होता है A.G. PLUS A.N.O.3 MINUS तो यह A.G. PLUS cathode पर जाकर deposit होगा A.G. के form में और यह one mole electron खर्च कराएगा तो one mole को deposit करने के लिए one mole current का यानि electron का खर्च करना होगा तब one mole प्राप्त होगा one mole मतलब और one mole यहाँ आप सभी इस प्रेंड निश्चित तवरपार इस question में सबका atomic weight लिख लेंगे जैसे यहाँ पर दिया है जिंक का atomic weight बताए जाए त्री और copper का 63.5 और silver का 108 direct ले लेंगे ठीक है ज़्याद अच्छा रहेगा 107.9 से चलिए 108 हमने ले लिया तो बताएए one faraday कितने की equal अब इस पूरे कहानी को ज़रा समझे इतना कुलॉंब खर्च कीजिएगा तो इतना gram जाकर deposit होगा जबकि हमारे पास कितना कुलॉंब है बतलब कि इतना कुलॉंब कर ज़स्ट बोलिये बल की 108 ग्राम को achieve करने के लिए कितना कुलॉंब 96500 कुलॉंब electricity खर्च करना होगा तो हम लोग को 1.45 ग्राम deposit करवाना है तो कितना कुलॉंब लगेगा इसलिए इसका कल्कुलेशन शुरू रहा है बोलिये since 108 ग्राम of शिल्वर is deposited by 96500 कुलॉंब of electricity जल्दी बताएं कितना गर आप डिपोजिट कराना है आपको देरफोर वन पॉइंट फुल कल्कुलेशन जड़ा बताएंगे आप सभी स्ट्रेंट कितना रहा है फाइनल 108 इंटो 1.45 कितना कुलांब 1200 1200 95 की 98 0.05 1295 4.3 कुलांब राइट एंसर है और आप क्यू वर्ट पर देहन दिजे ये क्यू का फैलू हो गया आप तो क्यू इक्वल क्या होता है IT आपको क्या चाहिए T How long time Q by I Q का फैलू 4 अपाउन I बुली एंसर टाइम का कितना रहे है डिवाइट क्या जाए कितना 8,6,3,4 क्या सेकेंड तो ये हो गया टाइम का अब इससे आगे थोड़ा ध्यान से सब ये स्प्रेंट समझेंगे आप सेकेंड लाव इलेक्लाइसिस पर कॉर्सन मनाने जा रहे है इस तीनों को ध्यान में रखते हुए सेकेंड लाव इलेक्लाइसिस के अधार पर जल्दी से फर्मुला बोला जाए क्या बनेगा फर्मुला आप लोग जानते हैं दबलू बाइ जाग़न व जगहव पर यहां पर यह फर्स्ट लेपनिटिक सलूजन के लिए बोला जाए डबलुजेडेन बाइ ए जडेन एक्वाल डबलुए जी बाइ ओ जी और गई जान्धिय जाए पहला प्यार हम इसका लेंगे और सल्व करेंगे तो हमें WZN मिल जाएगा कोई भी प्रोजेक्ट पर काम करने से पहले पूरा अच्छे से देख ले जाता है कि आगे हमको कल्कुलेशन या कोई भी काम कैसे करना है तो आगे हम लोगो WZN और WCU निकालना है तो पहला हम ये दुनों पेयर लेकर कल्कुलेशन करेंगे WZN निकल जाएगा और दूसरी बार दूसरी बार हम लोग इसका प्यार लेंगे WAG by EAG का WCU ECU के साथ तो दो बार हम लोग कल्कुलेशन करेंगे तब जाकर answer आएगा पहले स्टार्ट हो रहा है WZN के लिए तो WZN निकालना है EZN कैसे निकलेगा ZNSO4 dissociate होता है ZN++ equivalent weight निकालने के लिए सिखा रहा है molecular, sorry, atomic mass में divide होगा कितना से 2 से, कैसे जाने यहां से atomic mass बताइए जली से 65.3 upon इसको इसी तरह रहने दीजिया वाई यह silver के बारे मताइए silver 108 upon 1 कैसे आया AGNO3 को तोड़ने पर पता चला किसकी balance 1 होगी और अब इसका weight बता देजे given weight दिया हुआ है 1.45 इस पूरे value को लेकर हम put up करने जा रहे है WZN by EZN WAG by EAG एक जैसे ही हम pair solve करेंगे आप सभी student बनाने के like हो जाएगे जल्दी बूलिए WZN EZN कितना 65.3 by 2 हम बूलिए 65.3 by 2 और ये WAG दिया है EAG 108 by 1 इस पूरे को solve करेंगे WZN का final क्या क्या जाएगा 1.45 into 65.3 divided by 108 into 2 पूरा रहा है final answer रूलिए 4.3 9 4.3 9 ग्राम ये पहला pair second pair ये first calculation हुआ इस pair का और हम क्या चीज निकाल लिए WZN अब second pair आप लोग बोलेंगे और हम लिखेंगे start बोलिए pair WAG equal upon चलिए WAG आपको बता है 1.45 EAG 108 upon 1 WCU निकालना है ECU निकालने के लिए हम आपको support कर रहे हैं कि CUSO4 को तोड़िए और तोड़कर valency जान जाईए बताए ये कितना से divide होगा ये इसी चीज़ के लिए तोड़ा जा रहा है कि आप समझ जाए चल जली बोलिए ECU का कितना 2 अब सारा value put up करवाईए बोलिए WCU जैसे है जो कहते हो 63.5 अब इस पूरे को solve करेंगे WCU ये पूरा solve करने पर रहा है 0.42 ये था आपका इस question का complete answer अगर आपको चेस समझ में आया तो हम इसको जरूर शेयर और सब्सक्राइब करें और दो बार कम से कम इसका बनाया हुआ देख ले तो आपको confidence आजाएगा और ये फैराडे second law of classes पर अधारी प्रोब्लेम था जो भी इसको online offline देख रहा है जरूर इसको और दो बार इसको अच्छे से conceptual question है अधार